आज जो 20 डिसमबर 2022 का आपका डिलेट सेकंड समेस्टर का गड़ित का प्रस्ण पत्र होगा है इसका पूरा सल्यूशन यहाँ पर मैं देने वाला हूँ हर एक क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे स्वाल्व करते हुए चलेंगे और इतना एक जैक का एंसर हम लोग में इसको सौल्व कर सकते थे तो चलिए स्टाट करते हैं देखें बहुकर्पी प्रश्णों में अब देखें दोस्तों यहाँ पर पूछा सबसे छोटा पूरांक है तो पूरांक संख्या है क्या होती है आपको पता है कि 0, 1, 2, 3, 4, 5 से लेकर के इंफाइनाइट तक और इ संख्या रेखा पर जो संख्या हैं हम लोग दरसाते हैं 0, 1, 2, 3 और इधर माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 इस तरीके से माइनस इंफाइनाइट तक यह सभी संख्या है जिसका decimal part 0 होता है जिसमें दसमलों वाला भाग नहीं होता है हम क्या कहते हैं पूरांक संख्याएं कहते है और इसमें आप देखिए इन पूरांक संख्याओं में आपसे पुछरा सबसे छोटा पूरांक है तो सबसे छोटा पूरांक संख्या की अगर बात करें हम तो देखिए यह देखिए एक यहाँ पर है और सुनिए यहाँ पर है माइनस 1 इधर जैसे जैसे आप बाएं तरफ स चोटी संख्या मिलती जाती है ठीक है तो यहां पर सबसे चोटी संख्या तो दी ही नहीं है सबसे चोटी संख्या क्या होती माइनस इनुफाइराइट होती है सबसे चोटी पुडांग संख्या तो यहां पर option में जो दिया है इन में से कोई नहीं यह सही हो जाएगा ठीक है अ सबसे छोटा कुरांत इन चारो औपसन में तब खोजा जाता लेकिन यहां कि दिया गया है चोथा इन इन नहीं से तो यह है सही होगा ठीक है आप लोग समझ गए होंगे अब यहां पे सही जो औपसन होगा इन में से कोई नहीं ही होगा अब इसके बाद अगला प्रिश्णम लोग देखते है प्रशंक्यादस है उस संबाहूं तर्वुज का 6 जहरूफ़ कितना होगा जिसका परिमाप 3 에ज संबाश अब परिमाप आपको दिया संबाहूं त्रवुज का संबाहूं त्रवुज आपको पता है कि सभी भुजय जो है बरापर होती है तो परिमाप इसका क्या होगा 3A होगा 3A बराबर आपको दिया है 3A बराबर कितना आजाएगा एक यानि की भुजा कितनी आगई एक मीटर आगई यह ध्यान दीजेगा यूनिट अब जब भुजा इतनी आगई तो अरिया इसका क्या होता है area इसका होता है 3 by 4 भुजा का square sum bounce रोज का area यही होता है तो root 3 by 4 भुजा का square यानि कि 1 meter का square तो यह हो जाएगा 1 का square और बुड़ा होगा तो यह कितना आजाएगा root 3 by 4 ही आएगा तो root 3 by 4 meter square value आजाएगी option 2 जो हो जाएगा यह बिल्कुल correct हो जाएगा इसके बाद देखेंगे प्रस संख्या 3 है निम्न में से अभाजी संख्या है तो अभाजी संख्या है जो केवल खुद से या फिर एक से कड़ती है ऐसी संख्याओं को हम अभाजी संख्या कहते हैं अब देखिए option नमर एक में आठ एक संख्या जो दो से चार से भी कड़ती है तो यह बाजी संख्या नहीं हुई तो यह option गलत हो जाएगा इस तरीके से 3 से एक से और खुष से कटता है तो यह भी आपको भाजी संख्या मिल गई और यह अगज़ भाजी संख्या है तो इस तरीके से option 2 में आप देख्या है यह और है तो और तीनों ही संख्या जो दे गई है है तो option two correct हो जाएगा इसके बाद this our of the तो रेंड थीन ब्टे-चार संख्याstar का योगातमक प्रति लोग क्या होता है इसमें कि मान सुनने ही हो जय b तो दÝ एक का जो मान आजाएगा रेंट 3 बटे चार को बरावर के उदर भेज दे तो वीज्ञ आजाएगी 3 बटे चार. यानि की योगात्मक पृतिलोम इसका होगा 3 बटे 2 और कुड़ात्मक पृतिलोम होता है. लेंट 3 संख्या का गुड़ा नियों क्या होगा? रेंड चार बटे तीन तो option दो जो है तीन बटे चार और रेंड चार बटे तीन ही है बिल्कुल सही हो जाएगा इसके बाद देखिए प्रसंख्या 5 है निमलिखित में से रेखिये समिकर्ण कौन सा नहीं है रेखिये समिकर्ण आपको मैंने करए है रेखिये समिकर्ण कौन सा नहीं है यह एकला रेखिये समिकर्ण करते हैं अब मीदरस नहीं होगे तो इसके बात की चाहला है, उसके टियो घुराइक जो जो और का पॉरणक जो तरी मिनीदे तो इस तो इसके बात का पॉरणक जो एक जो भूराइक करनेशचे जिमें, तो यहीं सिव्षया है, तुर मोगा 4x-5, ठीक, अब इसके बाद देखिए पसंद क्या साथ है, रिन 2 बटे 3 धन ब्रैकट में रिन 4 बटे 5, रिन 6 बटे 7 को सरल कीजिए, तो इसका solution देखिए आप, देखिए ब्रैकट सब हटाईए, तो रिन 2 बटे 3, फिर देखिए धन का गुड़ा रिन में होते हो जागा रि क्योंकि अंदर रिन 4 बटे 5 है, तो ब्रैकट खोलेंगे तो यह भी रिन 4 बटे 5 हो जागा, फिर देखिए रिन 6 बटे 7 है, अब देखिए सभी रिनात में संख्या है, और सभी का जो हर है वह आसामान है, तो इसको हम लोग हर को बराबर कर लेते हैं, हर को बराबर कैसे करे करेंगे, LCM लेकर के, LCM आप लोगे, तो कितना आजाएगा LCM, LCM आजाएगा 3 गुड़े 5 गुड़े 7 कि यह है, तीनों ही अभाजिस अंख्याएं हैं, कुछ ऐसा कौमन मिलेगा नहीं, तो यह रिन 2 गुड़े, 3 बटे में 5 और 7 नहीं है, तो 5 और 7 का गुड़ा हो जाए अब इसे आगे सॉल्व करेंगे, यह हो जाएगा, 16, 18, 18, 95, और बटे में कितना आजाएगा, 15, 70, 105, और अब उपर देखें, सभी माइनस हैं सभी जूड़ जाएगे, 90 और 70 हो जाएगा, 160 और 84 हो जाएगा, 244, तो रिन 244 बटे 105 यही उत्तरा जाएगा, अब इसके बाद आगे हम देखेंगे, अगला परसन देखेंगे, परसन क्या 8, 15 सेंटीमीटर बुजा वाले वर्ग से 5 सेंटीमीटर बुजा वाले कितने वर्ग काटे जा सकते हैं, तो यहाँ पर देखें 15 सेंटीमीटर बुजा का जो बर्ग है, उसका एक छेतर फल निकलेगा ठीक, और 5 सेंटीमीटर बुजा वाले जो बर्ग है, उसका एक छेतर फल निकलेगा, अब जो बड़ा छेतर फल है, उसमें से आप छोटे-छोटे कई सारे छेतर फल बना सकते हैं, ठीक है, तो यही य आप ही करना है तो जो लिए देख लेते हैं कैसे करते हैं में पंदरे सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का छेत्रफल कितना होगा में अब हम देखेंगे बड़े वर्ग में छोटे वर्गों की संख्या लिए 15 वर्ग को कच तीन चेत्र से तिमीटर has 17 सेद्य JUपल मं फाले पाँ से पंदरा कर दो पाँसी 25 से पंदरी तीन वारों कर जाएगा उस गना कार बरतन की कोर दास्सेमी है घाना कार बरतन की कोर 10 बरतन में दिल जल का लेतनलीटर में ज्यानत कीजिए है अब यह मैंने आपको बार बार पताया है कि एक लीटर आताय is आप कैसे क्या लिखते क्या आप देखिए 9 प्रश्चने संख्या है और खनाकार बरतं का जो कृँद बुजा भुचा है वह 10 से नहीं है थीक अब आयतन कितना वह जाएगा घन का आयतन आप लिखते तो यह होता है भुचा क्यूब यानि की 1000 संटीमीटर क्यूब या घन संटीमीटर अब आपको पता होता है एक लीटर में, एक लीटर में होता है, एक हजार घं सेंटीमीटर या सेंटीमीटर क्योग, तो अब इस एक हजार सेंटीमीटर क्योग को आप क्या रिख सकते हैं, यहां पर हो जाएगा, आयतन बराबर एक लीटर, इसी तरीके से आसानी से बिल्कुल आपका solve हो जाता, इसका जो बरतन में रखे चल का आयतन आ जाएगा वह एक लीटर आ जाएगा क्योंकि जो बरतन का आयतन है वह एक लीटर है ठीक है अब इसके बात देखते हैं प्रसंके 10 है इसमें गुड़ा करना है इससे ठीक है तो चलिए देखते हैं गुड़ा कर लेते हैं अब देखें प्रसंके 10 है X square minus X Y plus Y square में गुड़ा हो रहा है X plus Y का आप देखिए X का पहले पध में पूरा गुड़ा होगा फिर Y का पूरा गुड़ा होगा इस पद में तो इस तरीके से आप लिखले जाहे X square minus X Y plus Y square into X फिर plus इसी में गुड़ा होगा Y का इंटू वाई तो बीच में प्लस है यहां पर इसलिए यहां पर प्लस आदेगा ठीक है अब बराबर एक्स का गुड़ा करिए एक्स स्क्वाइर में होगा तो यह जाएगा एक्स का गुड़ा होगा मानिस एक्स यहां पर प्लस योग आप देखिए समान पदों को सात में जोड़ा घटाए जाता है तो एक्स क्यूब यहां पर है तहीं पर एक्स क्यूब का पत है नहीं है x3 इसी तरीके साब गजिए अब देखिए आप है minus x² y यहांई x के दो खाथ और y की एक खाथ कहीं और पे है तो यहांपे देखिए x² into y अब यह तक है यह रिनात्मक है यह दनात्मक है तो आपस में दोनों कैंसल हो जाएंगे value आ जाएगी 0 और इसी तरीके से यहाँ पर देगे plus x y square है और यहाँ पर है minus x y square तो यह भी आपस में कर जाएंगे यह भी 0 हो जाएंगे और बचा है देखियो y q तो value कितनी आ जाएगी गुड़ा करने के बाद यहाँ जाएगी x q plus y q अब यहीं पर आप इसको छोड़ सकते हैं कि बस बुड़ा करने को बोला है इसका गुड़न खंड करने को बोला है नहीं है अगर गुड़न खंड करने को बोलता है तो यहीं पर आप a q plus b q का फॉर्मूला भी लगा सकते थे अब इसके बाद देखिए अगला प्रस्ट देखते हम लोग प्रस्ट के 11 है किसी संख्या के एक चौथाई में से एक घटाने पर सेस्फल एक है वह संख्या ग्यान कीजिए अब माना वह संख्या X है तो यहाँ पर जो कह रहा है कि किसी संख्या के एक चौथाई में से एक घटाने पर यानिकि x संख्या है तो इसके एक चौथाई बलब इसमें 1 बटे 4 से गुड़ा कर दीजिए या 4 से भाग कर दीजिए यह हो जाएक ऐसका एक चौथाई और इसमें से एक घटा दिया जा रहा है तो वैल्यू कितनी पर नियुक्ति के 1 मिल लई है। यहां परस्ट में का गया किसी संख्या के 1 14 में से 1 घटाने पर सेस्पल 1 है। तो वही हमने किया है संख्या एक्स है इसका 1 14 में से 1 घटा दिया है और बरावर दिखा दिया है देखिए रहन चार जाएगा उधर जुड़ जाएगा तो इस तरीके से आपने बिल्कुल सही सही किया हूंगे ग्यारे नंबर यहां तक आपके बंगते हैं अब इसके आगे हम दो देखते हैं प्रस्णों को देखेंगे प्रस्ण के बारह है एक वर्गाकार बगीचे के चार और पचास सेमी चोड़ाई का मार्ग बना हुआ है बागीचे की लंबाई मार्ग सही 51 मीटर है बागीचे का चेत्रफल ग्याद कीजिए अब देखें एक वर्गाकार बागीचा है पहले तो आप यह समझे लंबाई चोड़ाई जो है समान होगा कि बागीचा जो है वर्ग है तो चलिके देखते हैं फिगर के मार्धियम से आप समझ लीजिए अगर आपको नहीं समझ वें आ रहा है यहां पे एक वर्गाकार बागीचा है जिसकी जो लंबाई है वह है 51 मीटर अब यहां पर आप से पूल दिया गया कि यहां पर किनारे किनारे इसके रास्ता निका गया है चारों तरफ से रास्ता निकाला गया है बोला गया जैसा कि प्रश्ण में और बोला गया है इस रास्ती की जो चौड़ाई है वह 50 cm की है रास्ते की जो चौड़ाई है वह 50 cm की है ठीक अब यहीं से आप समझेए कि रास्ती की जो चौड़ाई है मार्ग की इसे लिख सकते हैं लिख लीजिए तो 0.5 m je ho जाएगा तो यह बचेगा 50 m इधर भी 50 m आपा रहा हूंगे आदा मीटर इधर से घट गया आदा मीटर इधर से घट गया तो बचा कितना, एक मीटर घट गया और बचा 50 मीटर तो अब सेस बागीचे की भुजा अगर देखी जाया है तो वह कितनी हो जाएगी, 50 मीटर हो जाएगी, ठीक है यहाँ पर आप समझ पा रहाँगे, फिगर से 50 मीटर हो गई तो अब इसका छेत्रफल कितना हो जाएगा, भुजा का वर्ग, यानि 50 का स्क्वाइर यह हो जाएगा, पचीस सो मीटर स्क्वाइर यही आपसे पूछ रहा है कि अब जो सेस बागी चाह है उसका चित्रफल कितना होगा उसका चित्रफल होगा पच्छिस सव मीटर स्क्वार तो यह समझ में आगया होगी दोस्तों आगे हम लोग देखते हैं अगला प्रस्ण है आपका देखिए प्रसंक्या 13 थोड़ा सा ट्र होगा एकटी टू वाई नाइड यह गई गहीत है और वैल्ली निकालने केसी हमको X square plus b square, यानि की 1 by x का whole square, यानि की 1 by x का square, फिर minus 2 a b, यानि की a कितना है, x है और b कितना है, 1 by x है, यहाँ पर हमने a minus b का whole square का formula विलाया है, और उस नहीं किया है, अब देखिए, यहाँ पर x square plus 1 by x square, बरावर देखिए, x से x कर जाएगा बचेगा only minus 2, अब देखिए इसकी value हमें पता है x2 plus 1 by x2 की value है 82 by 9 अब minus 2 अब इसे आगे solve करिए तो 82 हर समान करिए तो 9 का गुड़ावा उपर 2 में यह जागा minus 18 और पूरे के बटे 9 अब value कितनी आ जाएगी घटा लेंगे तो 82 में से 18 जाएगा तो बटेगा 64 और बटे में 9 और यह हो गया x minus 1 by x के whole square की value ठीक अब x minus 1 by x की value अगर हम निकालना चाहे तो यह हो जाएगा रूट में 64 बटे 9 और यह हो जाएगा 64 कितना किसका square होता है 8 का और 9 3 का तो इसे हम लोग लिख सकते हैं 8 बटे 3 यानि की x minus 1 by x की value जो हो जाएगी 8 बटे 3 हो जाएगी यह है आपको मिले गया अब इसके बाद यहाँ पर आपको formula लगाना था a cube minus b cube का formula आपको बता होता है एक bracket में होता है a minus b और दूसरे bracket में होता है a square plus a b plus b square यहाँ पर आपको किसकी value निकाल ली है x cube minus 1 by x cube की value निकाल ली है तो देखिए a की जगा है x और b की जगा है 1 by x ठीक है तो अब यहीं से values put करिए x minus 1 by x और दूसरे bracket में है x square plus x into 1 by x plus 1 by x का square या फिरे लिख देंगे 1 by x का square अब इसका value तो हमको निकालना है x cube minus 1 by x cube का इसकी value हमको पता है x minus 1 by x की value हमको पता है 8 by 3 तो रख दीजिए अब इसके बाद आगे देखिए इसको देखे लिख सकते है x square plus 1 by x square फिर plus 1 x से x कट जाएगा इस तरीके से हमने लिख दिया x square और 1 by x square को एक जगा लिखा हमने आप बस कुछ नहीं किया है और यहां से आगे देखेंगे अब 8 by 3 और into इसको कितना हम लोग लिख सकते है x square plus 1 by x square को जैसा कि हमें value दिया गया question में हम लोग लिख सकते है 82 by 9 plus 1 हो जाएगा अब इसके बाद आगे solve करेंगे तो यह जाएगा 8 by 3 into हर समान कर लेंगे तो आ जाएगा 9 और 9 जुड़ जाएगा 82 में तो जाएगा 91 अब देखिए 3 का गुड़ा 9 में तो 27 और 8 का गुड़ा होगा 91 में तो 8 और 98 72 तो जाएगा 728 वटे 27 यानि कि x cube minus 1 by x cube कि value कितनी आ जाएगी तो इस तरीके से आप असानी से हल कर सकते थे अब इसके बाद एक पसंद के चावरे हैं मा की आयू पिता की आयू से 5 वर्स कम है 10 वर्स पूरू दोनों की आयू का पांच अपादे 6 था मा की वर्तवान आयू ग्यान कीजिए अब यहां पर एक दंपत्ती की बात हो रही है जिसमें बात यह हुई है कि माता की आयू है प्रजेंट समय में वह पिता की आयू से 5 वर्स कम है और अगर 10 साल पहले की बात की जाए तो दोनों के आयू में जो अनपात था वह 5 अनपाते 6 था तो मा की जो बरतमान आयू है वह ग्यात करना है आपको देल यह देखते हैं कि इस प्रकार से, सबसे पहले जो आपको ग्यात करना है, वह हम लोग यहाँ पर माल लेते हैं, जो माता की वर्तमान आयू है, वह हम लोग माल लेते हैं, मा की आयू, माना मा की आयू लिखिएगा, बराबर एक्स है, ठीक है, तो पिता की आयू कितनी हो जाएगी, पिता की आयू माता की आयो पिता की आयो से 5 वर्स कम है तो पिता की आयो कितनी हो जाएगी X सधन 5 हो जाएगी क्योंकि माता की X है तो पिता की उससे 5 जादे होगी X सधन 5 और 10 वर्स पूर्व की अगर हम बात करते हैं तो माता की आयो कितनी होगी मा की आयो, माता की आयो, माता की आयो होगी, X-10 और पिता की आयो, पिता की आयो होगी, X-5 रिड़, 10 यानि कि X-5 हो जाएगा, पिता की आयो, अब दस वर्स पूर्व की ही बात कर रहा है, जो अनुपात दिया गया हमें, अनुपात जो दिया गया है, माता और पिता के आयो मे जो अनुपात है, वह कितरा दिया गया है? वह अनुपात हमें यहां पर दिया गया है, पांच अनुपाते 6 का, यानि कि 5 बटे 6 लिख सकते हैं से, और 10 वर्ज की ही बात हो रही है, तो माता की आयो, यानि कि X रेंड 6 बटे, X रेंड 5 बराबर हो गया है, 5 बटे 6 के, तो अब यहां से क्रिया गुड़ा कर लीजिए, तो 6 का गुड़ा होगा X रेंड 10 में, और 5 का गुड़ा होगा X रेंड 5 में, ठीक है? अब गुड़ा कर यह हो जाएगा 6X माइनस, 6 का गुड़ा 10 में 60, और 5X माइनस 20, ठीक है? अब 5X पर दे ले आएगे, 6X में से गढ़ तो धन 60 हो जाएगा, X की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 35 जो माता की वरतमान आयू हो जाएगी, वह कितनी हो जाएगी? 35 वर्स हो जाएगी, ठीक है? इसके बाद दोस्तों, प्रस्तन क्या पंतर है, एक कमरे की लंबाई 64 मीटर और 7 सेंटी मीटर है, तता चोड़ाई है, 20 मी वर्गाकार टाइल की बुचा ग्यात की थी है, जिससे टाइल को बिना तोड़े फर्स में लगाया जा सके, अब यहाँ पर समझे है कि एक कमरा है, उसमें टाइल्स लगनी है, ठीक है? और यहाँ पर आप से पूछ रहा है कि हमें बड़ी से बड़ी टाइल्स लगानी है, और टाइल्स को टूटे वितना यह हमें काम करना है, ठीक है? तो देखिये, ऐसी टाइल्स चाहिए होगी, जो चोड़ाई को भी पूरा-पूरा ढख रही हो, और लंबाई को भी पूरा-पूरा ढख रही हो, और टाइल्स जो होगी वर्गाकार होगी, यह आपको ध्यान मे होगी, लंबाई चोड़ाई बदेखिया होगी, यह अदिक है? टाइल्स का प्लिंद मुदयार के सिस्मान भी देखियों नहीं है। लोग पूरी तरीके से लंबाई चोड़ाई में सेट करना है तो लंबाई है 64 मीटर और 7 सेंटी मीटर इसको पूरे को आप सेंटी मीटर में लिख लिजे तो यह हो जाएगा मीटर को बदलेंगे तो यह जाएगा 64 सो सेंटी मीटर धन 7 सेंटी मीटर यानि कि 64 सो साथ सेंटी मीटर हो जाएगा यह और इसी तरीके से चोडाई को लिख लि कि अब यहां पर अगर हम चाहते हैं कि बड़ी से बड़ी टाइस लगाएं ठीक है और अगर कार्ट टाइस है तो यहां हमें इन दोनों का हएच सी अफ लेना होगा है है अगर हम लिख सकते हैं तो इसको लिखा जा सकता है 43 गोड़े 149 और किसी से भी ट्राइब करें देखें दोसे तीन से चार से पांस से चार से शे साथ से आठ से नो से क्यारह से तेरह से चाओदे से यहीजिए तिरालिस से कटेगा ठीक है और इस इसी तहिके से 2021 को लिखा जा सकता है 43 गोड़े 47 अब यहां पर अगर हम लोग लिखना चाहें हाईएस्ट कॉमन फेक्टर महत्तम समापवर्तक तो यह हो जाएगा मासा बराबर 43 जो दोनों जगे कॉमन होता है उसी को लोग लिख लेते हैं मासा आ गया 43 फिर यहां से हम लो होगी 43 सेंटी मीटर यहां से इसको आप सॉल्व कर सकते हैं तो यह मासा का कुस्चन था इसको आप सॉल्व कर लेते इसके बाद देखिए अगला प्रस्ट देखते हैं हम लोग प्रसंगे 16 है व्रित्ताकार मैदान का चेतरफल एक सो चंवन बर मीटर है उसके व्यास की लं और और आर की वेल्यू हमें नहीं पता है अब देखिए गुड़ा कर दीजिए इतना आर इसको अब लिख सकते हैं 154 गुड़े 7 बटे में 22 अब 22 से काटेंगे आप इसको चोबन को तो साथ बार में कर जाता है आर स्कोइर बराबर हो गया साथ का स्कोइर र बराबर हो गय साथ यानि की 14 सेंटी मीटर व्यास के वेल्यू आगी 14 सेंटी मीटर इसके बाद अगला प्रसन देखिए प्रसन क्या सत्रह है यह पॉड़ मांस का कुश्चा है यहां पर कैसे हम लोग किसको सॉल्व करते हैं पहले यह आपको देखना है चलिए देखते हैं देखें कुश् मॉला ब्रेक्ट, 3 माइनस, 8 माएनस, एक में उपर लाइन है और ब्रैकोट क्लोस, और बडा ब्रेकट, अब यहां पर देखिए, सबसे पहले हम लोग क्या solve करते हैं, जिन संख्याओं के उपर line होता है, operations के उपर line होता है, उसको हम लोग solve करते हैं, उसके बाद फिर brackets को solve करते हैं, तो बड़ा bracket, 121 सिसी तरह दिख लिए भाग, 11 उड़े 11, minus, bracket में minus 4, minus, मजला bracket, और 3, अब देख इसके बाद देखिए, 112, minus, बड़ा bracket, 121 भागा, अब छोटे brackets solve होना है, स्टार्ट होंगे, अब सभी brackets में इतनी चीज़ हैं, तो 11 गुड़े, 11 कितना हो जागा, 121 आ जाएगा, फिर minus, यहां bracket खोल देंगे, अब कुछ नहीं करना है, तो जागा plus 4, फिर यहां minus है, अब देखिए, 121 भागा, 121 है, अब यहां बड़े bracket में आप देखोगे, तो अब इस बड़े bracket को हम solve करेंगे, और इसमें आप देखेंगे, तो भाग का चिन है, और तो धन का चिन है, तो सबसे पहले भाग के चिन को solve करेंगे, तो 21, बड़े, 121 हो जाएगा, धन 4, धन 4 कितन अब यहां पर ब्रैकेट में जितनी चीजे हैं, उनको जोड़ दीजे, अब के बड़े प्लस का चिन है, तो ब्रैकेट में आजाएगा, 9, अब ब्रैकेट खुलेगा, तो 112 माइनस 9 आएगा, और 9 घटा दीगे 112 में से, तो कितना बच जाएगा, 103, यानि कि उत्तर कितना आ उनको जोड़े हैं, या दरिचिक रूप से मल मिलाब रेंडम, रेंडम ले मले ऐसे ही, किसी को भी उठा लिया गया है, एक दोकरी में से, संतरों को यहां बतायेगा, कि 40 संतरों को निकाला गया है, लेकिन यहां जो मान दिये गयाते हैं, आप देखेंगे, चार ये, चार 8 8 ॐ 4 12 बारा चार सोला सोला चार 20 ऑर चार चार 24 और चार 28 और ये दो मान तक्तिक है ये 30-ट मान तोटल दियेगा है और बोला कि ये कलो आप 10 लेकर के टैली चिन बनाते हूए, 22-23 मान एगे समय आपके लिए कम पढ़ा होगा, मैं जाना हूँ और इसी लिए आपको मुस्किल भी पढ़ाओगा, यह मुस्किल नहीं है, बस आपके लिए क्या है, कि समय इसके लिए जादा चाहिए था, क्योंकि यहाँ देखिए, आखड़ों में भी कन्फ्यूच किया है, चारीस संत्र तो को बोला गया है जब को मान दिया गया है तीसी संत्रे का आप टैली चिंद बना लेजिए कोई दिक्कत नहीं है चलिए देख लेते हैं किस तरीके से बनेगा सबसे पहले जो भी आंकड़े दिये गए हैं उनको हम लोग एक क्रम में और वही क्रम में लिख लेते हैं जो भी पच्पन आपको 3 लिखा हूआ लिखा हूआ मिलेगा साट जो है वह shine 45 जो है वह आपको 5 लिखा हूआ मिलेगा और 75 चार लिखा हूआ मिलेगा इस तरीके से आपको क्रम में लिख लेना सभी संख्याओं को कि 10% संख्या रस और कि 10% लाऊ है डी नभान की तंगाफ अब यहां पर यहां पे आपको श्राप्टाड करे पनाना है यह आप सबसे पहले देखिए बरक वर्ग अब कहां से स्टार्ट करेंगे आप देखें 30 से सुरू है फसी तक गया है तो 30 सर असी का वर्ग ना ये तिक है पिसालिस से 50 का वर्ग बनाई है 50 से 70 का वर्ग बनाईahaha इसके बाद 70 से 80 का वर्ग बनाई है और 80 से 90 का वर्ग बनाई है ठीक है क्योंकि 80 को भी हमें लेना है अब देखे 30 में आ जाएगा ठीक आठीक टैली चन्न का विश्व भी बना ली के और इसके बाद यहां पर नतीक बारम बारता आजए गा अब यहां पर देखे 30 जो है इसमें आजएगा इस वर्ग में तो 3 और 35 बनाई गाएगा तीस से लेकर कर के 49 तक को हम इस वर्ग में रखेंगे और 40 से लेकर के 49 तक दूस तो यहां पर देखें 30 3 है 35 1 है तो कितनी संक्याएं होगे 4 तो 4 25 खीज दीजिए यह 4 हो जाएगा टैली चिन ने और बारम बारता में 4 किस तरीके से लिख दीजिए इसके बाद देखें 40 कि 3 और 45 कि 3 और 50 को नहीं लेंगे तो 6 यहां पर 6 का टैली चिन आप बनाएंगे और 6 यहां बारम बारता लिखेंगे उच्छे का टैली चिन के से बनाएंगे इसमें देखिए छे को कैसे दिखाते हैं चार लाइन आपके देंगे फिर पांच दिखाने के लिए इस तरह इसको काड़ देते हैं और एक लाइन और बना दीजे का यह हो जाए अच्छे इसके बाद पहली प्चास से साथ़ को तो 50 से साथ परसंगी आठारह एक टोकरी में याध्रिच्शिक डूप से चुने गया चालिश संत्रों के भार क्रामो में नीचे दिए गया है याध रिच्छिक रूप्dock्नकरी में निह एक हो ऐसे आज हिसरी को भी उठा लिया गया है टोकरी में और 4, 12, 12, 14, 16, 24, 24, 24, 28, और यह 2 मान दिये गए है, यह 30 मान टोटल दिये गए है, और बोलना कि वर्ग माप 10 लेकर के टेली चिन्न बनाते हुए, 12 बर्ग बारता सांडी बनाईये, यहां पर आपको 12 बारता सांडी बनानी है, जिसमें टेली चिन्न भी दिखाना है, और वर् आक्रेशा से बना लिए है बामोस्रह जाता हूँ यहाँ अब के लिए कम पढ़e उसीलीए आपको मुस्किल भी उसीलिए बनाका की समय से लिए जादा चाहिए था क्योंकि यहाँ नहीं तो तीसी संत्रे का आप टेली चिन्ड बना लिजिए, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए देख लेते हैं किस तरीके से बनेगा, सबसे पहले जो भी आंकडे दिये गए हैं, उनको हम लोग एक क्रम में आरोही क्रम में लिख लेते हैं, जो भी आंकडे दिये गए हैं, आप आंकड आपको तीन बार लिखा हुआ मिलेगा, और पचास एक बार लिखा हुआ मिलेगा, साथ ही इसके बाद देखिए, पचपन आपको तीन बार लिखा हुआ मिलेगा, साथ जो है, वह तीन बार लिखा हुआ मिलेगा, पैंसट जो है वह आपको दो बार लिखा हुआ मिलेगा, और 70 जो है यह आपको 5 बार लिखा हुआ मिलेगा 70 जो है यह 5 बार लिखा हुआ 70 मिलेगा और 75 चार बार लिखा हुआ मिलेगा इस तरीके से आपको क्रम में लिख लेना है सभी संख्याओं को और 80 देखिये दो बार लिखा हुआ मिलेगा 30 से संख्याओं स्टार्ड है और 80 तक है ole आपको यहां पर बता दिया कौन से संख्या कितनी बार आ रहे बंदब थीन संख्याओं 30 लार गो़्म कि dua में 500 बार अना है तो सबसे पहले देखे वर्ग वर्ग अब कहां से start करेंगे आप देखे 30 से start कर लेते हैं 30 से 40 का वर्ग बनाईए ठीक है, फिस 40 से 50 का वर्ग बनाईए, 50 से 60 का वर्ग बनाईए, 60 से 70 का वर्ग बनाईए, इसके बाद 70 से 80 का वर्ग बनाईए और 80 से 90 का वर्ग बनाईए थीक है क्योंकि 80 तक है और 80 को भी है मिलेना है अब देखे 30 30 में आ जाएगा ठीक और 35 भी इसी वर्ग में आ जाएगा 30 से 40 तो टैली चिन्न का भी आप एक कॉलम यहां पर टैली चिन्न का भी बना लीजिए और इसके बाद यहां पर देखे बारम बारता आ जाएगगा एक कॉलम में बारम बारता आ जाएगा अब यहां पर देखे 30 जो है इस में आ जाएगा इस वर्ग में तो 3 और 35 वीशी में आयेगा 30 से लेकर 59 तक को हम! इस वर्ग में रखेंगे और 40 से लेकर के 49 तक दूसरे वर्ग में रखेंगे ठीक है तो यहाँ पर देखे 30, 3 है 35, 1 है तो कितनी संख्याएं होंगे 4 तो 4, 25 खीज दीजिए यह 4 हो जाएगा टैली चिन ने और बारम बारता में 4 इस तरीके से लिख दीजिए इसके बार देखे 40 की 3 और 45 की 3 और 50 को नहीं लिए तो 6 तो यहाँ पर 6 का टैली चिन आप बनाएंगे और 6 यहाँ बारम बारता लिखेंगे तो 6 का टैली चिन किस तरीके से बनाएंगे इसमें देखे 6 को कैसे दिखाते हैं चार लाइन आप खिर देंगे फिर 5 दिखाने के लिए इस तरह इसको काड़ देते हैं और एक लाइन और बना दीजिए कि यह हो जाएगा अच्छे इसके बाद देखे 50 से 60 को तो 50 से 60 में 50 आ रहा है तो यह इसका कितना हो जाएगा इसका 4 हो जाएगा बारंबारता कि इसमें चार संख्याएं आ रही है तो ये चार और चार का टेली चिन बना दीजे चार लाइन इसी तरीके से साट से सत्तर के बीच में देखिए तो साट तीन आ रहा है तो इसका टेली चिन नी कितना हो जाएगा इसकी बारंबारता हो जाएगी पांच और टेल इसका जो बारमबारता हो जाएगा 9 टैली चिन्य बनाईए 1,2,3,4 और यह हो गया 5 फिर 6,7,8,9 ठीक इसके बाद 80 से 90 में 80 देखिए 2 आ रहा है तो 2 खड़ी पाई और यहाँ पी बारमबारता 2 और बारमबारता का अगर आप योग लोगे यहाँ पे तो कितना आएगा 30 यहाँ पे बारमबारता 30 आ घजी आ गई आपको 30 संथ्रों का यहाँ पे शंख्या धियाthis ठीक है तो अ समेच में आया जितना महने solution आपको कर आया है पूरा समझ में आया होगा है एक कुश्चन आपने और हमकी तक किया होगा जहां भी कोई भी CONFUSION है आप मुझे कमेंट करके बताईए, किस मार्क्सं की बन रहे हैं और किस लेवल इस अधिर Living का ऊलना था , और अपने जोर्स इस वीडियो को अधिक से अधिक शेर देपाईए